हेलो स्टूडेंट्स, हम क्लास प्लस वन का चैप्टर कर रहे हैं पीरियोडिसिटी। पीरियोडिसिटी में हमने क्लासिफिकेशन कर लिया, मॉडर्न periodic table के बारे में भी हमने पढ़ लिया है कि वो कैसे अरेंज होता है, किस फॉर्म में होता है और उसकी लेआउट को हम कैसे ड्रॉ करते हैं। ठीक है, तो आपको ग्रुप, पीरियड और ब्लॉक भी निकालने आ गए हैं। अब हम बात करेंगे atomic radius के बारे में कि atomic radius में क्या होता है। अब तक जो हम पढ़ते आए हैं atomic radius में, हम atomic radius में अब तक इतना पढ़ते आए हैं कि इतना पढ़ा है हमने, हमें इतना पता है कि अगर हमारे पास कोई सर्कल है और क्या है, ये उसका रेडियस होता है कि जैसे मान लो ये बीच में न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस से लेकर आउटर मोस्ट के इलेक्ट्रॉन तक, आउटर मोस्ट के इलेक्ट्रॉन तक जो भी होता है वो हमारा क्या होता है, रेडियस होता है। जैसे कि अगर हम, मैं आपको इस तरीके से हाईलाइट करके दिखाऊं कि देखिए ये, ये है अपना आउटर मोस्ट का इलेक्ट्रॉन और ये अपना न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस से आउटर मोस्ट के इलेक्ट्रॉन का जो डिस्टेंस होता है वो क्या होता है, हमारा रेडियस होता है, जैसे हम मैथ्स में करते हैं। लेकिन हम atomic radius को इतना ईजिली फाइंड आउट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि जो सर्कल होता है उसकी तो कोई ना कोई फिक्स बाउंड्री है। लेकिन हमने क्या पढ़ा है, हमने तो ये पढ़ा है कि जो हमारा इलेक्ट्रॉन है वो कोई फिक्स बाउंड्री में तो रिवॉल्व नहीं करता, फिक्स बाउंड्री में वो रिवॉल्व नहीं करता, तो इसका मतलब वो तो किसी भी तरीके से इस तरीके से रिवॉल्व कर रहा है और उसका साइज़ तो इतना छोटा है। अब देखो, एक तो रिवॉल्व ऐसे कर रहा है तो उसका रेडियस निकालना ईजी नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात क्या है कि जो इसका साइज़ है वो इतना ज़्यादा छोटा होता है, बहुत ज़्यादा छोटा कि हम उसको सोच भी नहीं सकते कितना छो-, ज़्यादा छोटा है। अगर आपको एक बॉल दे दी जाए और एक एटम दे दिया जाए तो बताओ किसका रेडियस निकालना ईजी होगा? ऑफ कोर्स बॉल का रेडियस निकालना ईजी होगा ना, क्योंकि इसका रेडियस निकालना तो इतना ही टफ है, क्योंकि इसका साइज़ भी बहुत छोटा है और इसकी बाउंड्री भी कोई फिक्स नहीं है। तो हम atomic radius की बात कैसे करते हैं, हम atomic radius को कैसे कैलकुलेट करते हैं, कैसे निकालते हैं, वही हमने पढ़ना है। अब जैसे नॉन मेटल और नॉन मेटल की बात करें, जो क्लोरीन है वो हमारे क्या है, नॉन मेटल है। अब नॉन मेटल और नॉन मेटल ये आपस में इन्होंने कर ली कोवेलेंट बॉन्डिंग, कोवेलेंट बॉन्डिंग कर ली तो न्यूक्लियस से न्यूक्लियस का जो डिस्टेंस है वो तो हमारी क्या होगी, बॉन्ड लेंथ होगी। जब भी हम इनको क्या कर देंगे, हाफ कर देंगे, तो हाफ कर देंगे तो वो हमारे क्या आ जाएगी, क्या आ जाएगा हमारा वो रेडियस, ठीक है, कोवेलेंट रेडियस आ जाएगा। इसको कोवेलेंट रेडियस बोलते हैं, इसको atomic radius भी बोल देते हैं, ठीक है। सिमिलरली अगर हम मेटल मेटल की बात करेंगे कि अगर मान लो दो मेटल आपस में जॉइंड है, जब दो मेटल आपस में जॉइंड है तो इनकी जो लेंथ होएगी वो बॉन्ड लेंथ होगी। अगर हम इसको हाफ कर देंगे, ठीक है, अगर क्या कर दिया हमने इसको हाफ कर दिया, तो इसको हाफ कर देंगे तो हमारा मेटेलिक रेडियस आ जाएगा। उस मेटेलिक रेडियस को हम क्या बोलते हैं, मेटेलिक रेडियस को हम क्या बोलेंगे, उसको अपना atomic radius, ठीक है। तो मेटल मेटल के बीच में बॉन्ड बन रहा है वो पूरी बॉन्ड लेंथ होगी, उसको हाफ कर दिया तो वो क्या हो गया, मेटेलिक रेडियस या फिर atomic radius. अगर नॉन मेटल नॉन मेटल के बीच में बॉन्ड बन रहा है वो कौन सा बॉन्ड है, कोवेलेंट बॉन्ड है। कोवेलेंट बॉन्ड को हाफ कर दिया तो वो हमारा कौन सा आ गया, कोवेलेंट रेडियस, ठीक है। तो इतना यहाँ तक हमने क्या सीखा, यहाँ तक हमने क्या सीखा कि जो हमारा Atomic radius है, ठीक है, जो हमारा क्या है, Atomic radius है, ठीक है, Atomic radius हमारा दो टाइप का हो गया, एक मेटेल, एक मेटेलिक वाला और एक नॉन मेटेलिक वाला। नॉन मेटेलिक वाला कौन सा है, कोवेलेंट रेडियस। तो जो कोवेलेंट रेडियस है वो भी क्या है हमारा Atomic radius, और जो मेटेलिक रेडियस है वो भी क्या है हमारा Atomic radius है। तो कोवेलेंट रेडियस मतलब कि क्या होगा, हमारी पूरी बॉन्ड लेंथ होगी, पूरी बॉन्ड लेंथ में से क्या कर देंगे हम, हाफ कर देंगे, तो वो हमारा क्या आ जाएगा, atomic radius. Similarly metal metal join होंगे, उनके सेंटर को ज्वाइन कर देंगे तो वो हमारा क्या आ जाएगा, मेटेलिक रेडियस, या फिर हम उसको क्या बोलते हैं अपना, कौन सा रेडियस बोलेंगे, Atomic radius. इसमें एक रेडियस की और बात करते हैं जिसको वंडरवॉल रेडियस बोलते हैं, चलो वो भी देख लेते हैं हम क्या होता है। देखो कुछ ऐसे होते हैं जिनमें बॉन्ड ही नहीं बना होता, कुछ ऐसे होते हैं एलिमेंट जिनमें बॉन्ड नहीं बना होता। जैसे अगर मैं हीलियम की बात करूँ, हीलियम का ये बाहर कितने होते हैं, टू होते हैं, तो ये तो क्या है, फुलफिल है। जब ये फुलफिल है ये तो बॉन्डिंग ही नहीं करना चाहेगा। अब हमने हीलियम गैस लिया है, अब इसका मतलब ये थोड़ी है कि हीलियम सिर्फ उसमें एक ही एटम है, एटम तो बहुत सारे होंगे। जैसे मान लो एक हीलियम का एटम इधर है और एक हीलियम का एटम इधर है, कुछ डिस्टेंस पे होंगे क्योंकि उनमें बॉन्ड तो बना नहीं हुआ, क्योंकि हीलियम तो बॉन्ड बनाना ही नहीं चाहता। जो हमारी नोबल गैसेज हैं वो तो बॉन्ड ही नहीं बनाना चाहती क्योंकि उनका आउटर मोस्ट शेल क्या है, फुलफिल है। तो उनके बीच में ऐसे कोई बॉन्ड नहीं होता, लेकिन वो दूर दूर होते हैं। तो उनके बीच में जो लेंथ होती है, उनके बीच में जो लेंथ होती है, और जब हम उसको हाफ करते हैं, उनके न्यूक्लियस के बीच में जो भी लेंथ होती है और जब हम उसको हाफ करते हैं तो जो रेडियस आता है, तो जो क्या आता है हमारा रेडियस आता है, उस रेडियस को बोलते हैं हम वंडरवॉल रेडियस। क्या बोलेंगे हम उसको, वंडरवॉल रेडियस। तो हमारा क्या हो गया, हमने कितने टाइप के रेडियस को स्टडी किया अभी, तीन टाइप के रेडियस को स्टडी किया हमने, तीन टाइप के रेडियस को स्टडी किया। फर्स्ट कौन सा था हमारा, मतलब कि हमने metallic radius, non metallic radius और वंडरवॉल रेडियस। तो मेटेलिक रेडियस इस तरीके से था ना, ये दो हैं, इनके बीच में जो बॉन्ड है इसको हाफ कर दो, वो हमारा मेटेलिक रेडियस था। अगर हमारे ये कोवलेंट बॉन्ड बना रहे हैं तो वो नॉन मेटेलिक रेडियस था, मतलब इसका कर दो, इसका हाफ कर दो। सिमिलरली हमारे अगर बॉन्ड ही नहीं बना रहे कोई और उनके बीच में कोई लेंथ है उसको हम हाफ कर रहे हैं तो वो कौन सा रेडियस हो गया हमारा, वंडरवॉल रेडियस हो गया। ठीक है, इसी तरीके से एक हमारा होता है आयोनिक रेडियस। तो आयोनिक रेडियस हमारा क्या होता है, आयोनिक रेडियस में इस तरीके से होता है कुछ कि जो आयंस के बीच में होता है, जैसे कि मान लो NaCl है आपके पास, ठीक है, अब NaCl है तो Na का कोई और Cl का कोई कुछ होएगा, ठीक है, जैसे NaCl ये रहा और यहाँ भी हमारा कोई NaCl, ये Na है और ये हमारा Cl है, Na और Cl हो गया। तो Na और Cl मतलब कटायन और अनायन के बीच में, जो कटायन और अनायन के बीच में लेंथ होती है उसको कहते हैं बॉन्ड लेंथ, उसका हाफ कर देंगे तो वो क्या हो जाएगा हमारा आयोनिक रेडियस, कटायन और एनायन के बीच में। फॉर एग्जांपल एक बार और देख लेते हैं हम इसको दोबारा।
कि जैसे मान लो ये हमारा एन ए है, ये हमारा कटायन है, ये हमारा सी एल है, ये हमारा अनायन है, तो इनके बीच में जो लेंथ है उसको कहेंगे बॉन्ड लेंथ। अगर मान लो ये पूरी लेंथ कितनी आपकी फाइव है, फाइव को हाफ कर दोगे तो कितना आ जाएगा आपका टू पॉइंट फाइव, तो ये आपका टू पॉइंट फाइव, ये क्या हो गया आपका आयोनिक रेडियस। तो आयोनिक रेडियस इसको बोलते हैं। अच्छा एक चीज़ और बताओ मुझे कि जो अपनी आयनिक, ये तो आयनिक रेडियस हो गया, अगर आयनिक साइज़ की बात करें तो किसका साइज़ बड़ा होगा, किसका साइज़ छोटा होगा? मतलब कि एक होता है अपने पास अनायन, एक होता है कटायन, एक होता है न्यूट्रल। क्या होते हैं ये कि जैसे हमारे पास मान लो कि एक एफ है, ठीक है, फ्लोरीन है, अगर मैंने कह दिया एक तो फ्लोरीन है आपके पास, एक फ्लोरीन नेगेटिव है आपके पास, ठीक है, एक आपके पास फ्लोरीन पॉजिटिव है, तो बताओ किसका साइज़ बड़ा होगा, किसका साइज़ छोटा होगा। देखो ये तो क्या है, माइनस वाला एन आयन होता है, एन आयन, ये माइनस वाला एन आयन है, इसको कट कर दिया, ये क्या बन गया, कटायन बन गया, ठीक है। तो माइनस वाले को एन आयन बोलते हैं, पॉजिटिव वाले को कटायन बोलते हैं। हैं तो दोनों आयन्स ही, आयन्स दो टाइप के ना, एक एन आयन और एक कटायन, और इस पर कोई चार्ज ही नहीं है, ये तो न्यूट्रल है। अगर आपसे पूछ लीजिए किसका साइज़ बड़ा होता है, किसका साइज़ छोटा होता है, ठीक है, तो इसका ऑर्डर आपको लगाना आना चाहिए। तो ये आपका होमवर्क रहेगा, इस पर रिसर्च करना और आप इसको ध्यान से देखना एक बार कि रेडियस क्या होता है, रेडियस वाला कॉन्सेप्ट क्लियर करना ताकि आप इसके ट्रेंड्स कर सको, और यहाँ पर जो नेगेटिव पॉजिटिव है, कौन से आयन का साइज़ बड़ा होगा, कौन से का छोटा होगा, इस पर आपने रिसर्च करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए wish you all the best, thank you so much.